नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विग्रम और स्वागत है आपका मारे यूटुब चैनल टेक्निकल में फिर से दोस्तों नई जॉब की इंफोर्मेशन लेका है दो नोटिफिकेशन है दोनों की डिटेल इसी वीडियो में आपको जो ही वो देने वाला हूँ पहली रुकीटमेट जो है यह रुकीटमेट नैशनल केरियर सर्विस के ओफिशल फोर्टर पे डाली गई है अमनिस्ट्य ओफ लेवर एन एप्लॉइमेंट के अंडर जो है यह डिपार्टमेट आता है और यहाँ पे दोस्तों यह रुकीटमेट जो है वो टीम प्लस एच आर सर्विस प्राइविट लिमिटेड कंपनी में है एक तरह की ट्रेणी की पोस्ट आप इसको बोल सकते है जिसमें की कोई भी ग्रेज़ियेट इंसान अपलाय कर सकता है इसमें टोटर नंबरो पोस्ट जो है वो 40 है इसके लावा एक और वैकंसी है जिसमें की ट्रेणी की है और वहाँ पे दोस्तों जो हे सैलरी के बारे में नहीं बताया गा है लेकिन वहाँ पे टोटल नमबरों पोस्ट हंटर्ड है उसमें डिप्लोमा कैंडिडेट आवे दिल कर सकते हैं अगर आप डिप्लोमा वाले हैं तो थोड़ी सी वेट करिए या थोड़ा वीडियो कर दीजिए ताकि आने वाली जो जोब ऑप्रेटर उसकी जानकारी आपसे मिशना हो जाए तो यह रुक्वीट में दोस्तों जाए इसमें आपको सैलरी 12,000 से 15,000 पर मन तक मिल जाएगी 40 टोटल नमबरों पोस्ट है 5, 6, 20, 20 को यह जो पोस्ट करी गी थी अगर बात करें फ रामिल लाडू में, करनाटका में और महाराष्टरा में इनके लावा कहीं और आपकी जोब लोकेशन रही रहेगी अगर आप इन लोकेशन में अपरेंटिशिप करने के लिए इंटरस्टिड है तो इसके लिए जरूर आवेदन कीजेगा लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया और मैं आपकी अपनी पुरानी वीडियो में भी बता जुका हूँ कि NCS में आपको कैसे अवेदन करना है बाकी परेशान नहीं आएगी कमेंट सेक्शन में लिखेगा मैं जरूर आपको आपके कोस्टेंस के अंसर्स दे तूगा लास्टेट 13.6.2020 है तो यानि कि 13 तारीक से पहले पहले आप इसके लिए अवेदन कर लीजएगा, कम्प्यूटर का नोलेज आपको होना चाहिए, किसी भी स्ट्रीम में आप ग्रेजएट हैं, अवेदन कर सकते हैं, यह इसका काईडिरिया यहां पे नहीं बताया गया है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, जा करा हुआ है, मकैनिकल में, इलेक्रिकल में, इलेक्टोनिक्स में, तो आप इलीजिबल है, अप्लाइ जो हे वो कर सकते हैं, सैलरी के बारे में भी यहां पे नहीं बताया गया है, लेकिन अगर आप जो हे वो इंटरस्टेट हैं, तो अप्लाइ कर सकते हैं, फीज किसी तरह क वो नहीं को करा जाएगा total number of post 100 है 18-30 साल अगर आपकी age है आप apply कर सकते हैं बाकि age relaxation किसी भी category को नहीं दी जाएगी क्योंकि ये एक तरह की private job है लेकिन सरकारी पोर्टर पे जो है जानकरी post करी गई है notification के link description में दिये हैं और साथी साथ apply online के भी link जो है वो description में दी है वहाँ पे click करके आप सीधा इन jobs के लिए आवे इतन कर सकते हैं तो यही दोस्तों जो था इस वीडियो में और यही लिखा गया इनकी notifications में apply करना चाहते हैं कर सकते हैं thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी समझाई होगी वीडियो से related आपके questions comment section में लिखे चैनल को subscribe करें मिलते हैं next वीडियो में